Good morning Asha Thakur, Pooja, Vandana, बाकी लोग नहीं आ रहे हैं आज क्लास में, ऐसा लग रहा है मुझे। देखिए, इससे पहले हमने आपका जो मतलब प्राचीन साहित्य था वो पढ़ा। प्राचीन भारत, भारत नहीं सॉरी, प्राचीन जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र था उसमें हमने देखा सिंपली आपके जो यूनान वाला एरिया था, यूनान में क्या रहा, यूनान में हुआ आपका जो इसका जो है आपके साहित्य शास्त्र की शुरुआत, ठीक है। और उसके बाद जो आपका लातिनी भाषा रही, लैटिन, ठीक है, उसके जो रचनाकार रहे है ना, उनके बारे में हमने देखा था पिछले कल, ठीक है, पिछले कल नहीं मतलब पीछे से जो लास्ट वाला लेक्चर था हमारा उसमें। अब हम देखेंगे आगे जो आपका इसके बाद अगला जो पार्ट है, देखिए ये है आपका मध्यकाल का साहित्य, ठीक है, मध्यकालीन साहित्य शास्त्र। गुड मॉर्निंग मीना। मध्यकालीन में देखेंगे हम यहाँ पर पहले तो चीज याद रख लेनी है, यहाँ पर मध्यकाल का जो समय था वो कब से कब तक रहा है। तो मध्य युग जो माना जाता है, देखिए इसका समय जो है पहली से लेकर के अठारहवीं शती का अंत, मतलब एक से अठारहवीं शती का अंत, है ना। तो यहां तक का जो समय रहा ये क्या रहा, ये रहा आपका मध्य युग का। तो इससे पहले हमने यूनान में देखा आपका जो जो प्रमुख प्रमुख रचनाकार रहे और जो लैटिन के रहे इंपॉर्टेंट रचनाकार, उनके बारे में हमने जाना। आज हम देखेंगे इसमें जो आपका इटली के चिंतक रहे जो मध्यकाल में। मध्यकाल में माना यह जाता है कि देखिए इस समय जो है कोई भी इतना महान चिंतक नहीं हुआ, खासकर साहित्य शास्त्र में। अगर हम भारतीय भारतीय दृष्टिकोण से देखें तो भारतीय दृष्टिकोण से जो मध्यकाल वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इस जो आपका पाश्चात्य में रहा, पाश्चात्य में सिर्फ एक नाम इंपॉर्टेंट आता है, वो था दांते। क्या नाम रहा उनका? दांते। ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है देखना जब हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र की बात करते हैं, खासकर मध्य युग की। तो यही एक महत्वपूर्ण नाम रहा जिसने बहुत ज्यादा मतलब क्या किया यहाँ पर साहित्य के लिए लिखा, या यूं कहें कि थोड़ा सा इसने उस उस परंपरा को बनाए रखा जो पहले यूनानियों ने शुरू कर दी थी, ठीक है। तो उन्होंने आपका जो लैटिन साहित्य भी लिखा और साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि यूनानियों ने महाकाव्य वगैरह के ऊपर जो अपनी पहले पहल वाली जो बातें की थी वो चीजें आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है। अब इन्होंने क्या किया देखिए, इन्होंने जो आपका यहाँ पर मध्य युग के रचनाकार आए, इन्होंने लैटिन भाषा में न लिखकर किसमें लिखा था, इटली में, इटालियन में, मतलब काव्यशास्त्र के बारे में इन्होंने लिखा था, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है। तो चलिए इसमें हम देखेंगे कि इटालियन जो चिंतक रहे हैं, इटली के जो चिंतक रहे, वो कौन-कौन से रहे हैं। यहाँ से कई बार आपको प्रश्न पूछा जाता है, देखना लास्ट टाइम यहाँ से प्रश्न पूछा गया था कि जो आपके इटली के चिंतक कौन-कौन से रहे हैं। तो इसमें आपका डेनियलो हो गया, पेट्रार्क हो गया, वीडा हो गया, टिसेनो, जिराल्डी शिंटो, कैसेल वेत्रो, ये जो नाम है ये आगे लिखे हुए हैं, आपको शायद अब ये याद नहीं रहेंगे। अगर किसी ने पिछला एग्जाम दिया होगा तो उनको डेफिनेटली ये ये चीजें पता है। ये आपका जो ये नाम पूछे गए थे एग्जाम में, ठीक है। छोटा सा टॉपिक है देखना ये। I think अभी तक जितनी भी चीजें हमने पहले पढ़ ली पाश्चात्य काव्यशास्त्र के बारे में, उनमें से सबसे संक्षिप्त चीजें इसमें है और सबसे इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर हैं। यहाँ पर जितने भी आपकी कंट्रीज वगैरह हैं, भाषा से संबंधित प्रश्न अगर आपको पूछा जाएगा तो ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। हो सकता है आपको पूछा जाए कि, कि आपका जो इटालियन भाषा के जो प्रसिद्ध रचनाकार, तो ये भी यही रहेंगे जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। या फिर आपको हो सकता है पूछा जाए कि लैटिन भाषा के जो चिंतक हैं वो पिछले लेक्चर में हमने देख लिए थे, उनको आपने याद रख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या जानेंगे, यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं जो मध्यकालीन काव्यशास्त्रीय चिंतन है उसके बारे में लिखा गया है। देखिए इसका जो समय से रिलेटेड प्रश्न आया है, मध्य युग का समय प्रथम शताब्दी से लेकर के यहाँ पर शती का अंत हो गया है, तो यहाँ पर होना था अठारहवीं शती, ठीक है। इसको आपने लिख लेना, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि अठारहवीं शती तक के अंत तक को माना जाता है कि जो मध्यकालीन काव्यशास्त्र चिंतन रहा है, ठीक है। इस समय के अंतर्गत पांचवीं से पंद्रहवीं शती तक का समय अंधकार काल के नाम से जाना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाली लाइन देखना। पाश्चात्य काव्यशास्त्र में ये क्या बोल रहे हैं, पांच से पंद्रहवीं शती तक, मतलब जो हमारे भारतीय साहित्य में अगर हम बात करें, देखिए इस युग में हम देखते हैं कि जैसे आपका कबीर हो गया, तुलसी वगैरह हो गए, ठीक है, सूरदास हो गया, ये नाम थे ना यहाँ पर। लेकिन हमारे लिए तो वो स्वर्ण युग है, लेकिन अगर हम पाश्चात्य दृष्टिकोण से देखें तो पांचवीं से लेकर के पंद्रहवीं शती तक का समय जो रहा, ये कैसा माना जाता है, अंधकार काल का समय माना जाता है, ठीक है। इस युग में कोई भी महान विचारक नहीं हुआ सिवाय दांते के। ये नाम भी मैंने आपको बता दिया। इसका पूरा नाम आगे हम पढ़ेंगे, दांते अलीगियरी, दांते अलीगियरी, ये हम आगे देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर आपको इतना ही याद रख लेना है कि मध्य युग में यहाँ पर कौन सा चिंतक जो है वो महत्वपूर्ण रहा या श्रेष्ठ था, ठीक है। इसके अलावा कुछ अन्य लेखक भी रहे, लेकिन वे इतनी ज्यादा प्रसिद्धि हासिल नहीं कर पाए। पर एक चीज ध्यान ये रखनी है आपको कि जो भी अन्य लेखक थे उन्होंने जो जो भी महत्वपूर्ण चीजें रखी वो बहुत ही काम की चीजें हैं और ऐसे प्रश्न आपको जरूर पूछे जाते हैं, देखना इनको आपने याद रख लेना है। आज किसी ने हमारा जो दूसरा ग्रुप है देखना, ये एलटी और पीजीटी कंबाइंड जो ग्रुप है, उसमें उन्होंने एक, एक अखबार की कटिंग भेजी है, उसमें अरिस्टोफनीज जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, देखिए कि अरिस्टोफनीज जो रहे, यूनानी जो चिंतक रहे हैं देखना, उनके बारे में लिखा गया था कि उनके कुछ मौलिक विचार हैं जो हास्य व्यंग्य व्यंग्यात्मक नाटकों के लिए जाने जाते थे, भाषण शास्त्र के लिए जो जाने जाते थे, उसको रखा गया था, ठीक है। तो ऐसे आपको भी अगर वो मिला वो कहीं अखबार की कटिंग जैसी तो उसको देख लेना, वैसे तो खास उसमें है नहीं कुछ भी, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो जाएगा कि इसके बारे में आपने पढ़ा है, तो वैसे करके भी कई बार चीजें याद रह जाती हैं। तो ये था सामान्य सा मतलब इसका परिचय कि आपका मध्य युग कब से कब तक था, कौन इसमें प्रमुख हुआ, एंड साथ ही साथ याद रख लेने हैं अन्य नाम। हालांकि वो नाम मैंने यहाँ पर आपको मेंशन नहीं किए हैं, उनको आगे ही हम रखेंगे। और ये वाला प्रश्न आपको पूछा गया था, सिंपली आपको कुछ भी नहीं करना था, आपको सिंपली इतना ही याद रख लेना था कि ये लेखक जो है वो कहाँ के रहे थे, ठीक है। जैसे आप उनके नाम पढ़ेंगे, जैसे टेसो, कैसेल वेत्रो, जेराल्डी शिंटो, ट्रिसेनो, ये नाम पूछे गए थे आपको पेपर में। अगर आपके पास पेपर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो इसको याद रख लीजिए। और मैंने पहले भी कहा था, देखना पाश्चात्य काव्यशास्त्र आपको सिर्फ बेसिक क्लियर करना है और यही आती हैं आपको चीजें, है ना, इसके बाहर आपको कुछ भी नहीं आएगा पाश्चात्य काव्यशास्त्र में, बशर्ते आप इसको अगर टाइम देते हैं तो, है ना। को मतलब ये है सिर्फ चार और पांच क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो आपके मेरिट को बनाने वाले क्वेश्चन हैं। तो खासकर जो एलटी की तैयारियां कर रहे हैं, मैं समझता हूं उनके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र। खासकर ये जो चीजें हम पढ़ रहे हैं अभी तक आपके पाश्चात्य कहाँ तक, आपका मध्य युग तक, क्योंकि अठारहवीं सदी के बाद के तो आप सारे लोग जानते ही हैं, पंद्रहवीं के बाद जानना हम शुरू कर देते हैं, चाहे वो आपका वर्ड्सवर्थ हो, चाहे इलियट हो, चाहे आई ए रिचर्ड्स हो, है ना, उनको तो हम सारे लोग जानते हैं। लेकिन उससे पहले की जो चार प्रश्नों वाली बात है ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने जरूर याद रख लेना है। और जितने भी मैंने दो टॉपिक आपको बता दिए, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपको पूछे गए हैं पुराने पेपर में, ठीक है, तो इनको ध्यान रख लेना है। <clears throat> और मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक जो पीडीएफ थी जिसमें पुराने पेपर जो है पाश्चात्य के जो पूछे गए थे उनको बताने की, ठीक है। अगर मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो भी फिर कुछ ना कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। ओके, चलिए, तो ये हो गया सामान्य सा परिचय। अब देखते हैं आगे यहाँ पर जो दांते थे इनके बारे में, ठीक है। पूरा नाम है देखिए दांते अलगियरी, अलगियरी, कई जगह इसका नाम है दांते अलीगियरी, ल में भी ई की मात्रा लगाई हुई है, अलीगियरी, ठीक है। तो जो भी आपको मिलता है आपकी बुक में, अगर आपके पास बुक है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। दांते अलगियरी पूरा नाम इनका रहा, समय था तेरहवीं शती, ठीक है। इटली के राष्ट्र कवि के नाम से भी इन्हें जाना जाता है, ये चीज भी आपको याद रख लेना है। देखना, प्रसिद्ध रचनाएं थी डिवाइन कॉमेडिया, महाकाव्य था इनका ये। यहाँ से आपको एक बार फिर से प्रश्न पूछा जा सकता है, देखना कि इनकी कौन सी रचना ऐसी रही जो महाकाव्यात्मक कृति रही है, तो याद रख लेना है डिवाइन कॉमेडिया। या फिर आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, क्या इन्होंने साहित्य शास्त्र के ऊपर लिखा या फिर इन्होंने किसी दूसरी चीज के ऊपर लिखा। तो साहित्य शास्त्र के ऊपर तो इन्होंने नहीं लिखा, लेकिन जो चीजें आपके यूनानी चिंतक रहे हैं, होमर, हैसियट वगैरह, उन्होंने महाकाव्य को ज्यादा प्रसिद्ध बनाया, तो यही चीज कहीं ना कहीं दांते ने भी की है और ये भी महाकाव्य के लिए ही जाने जाते हैं। तो याद रख लेना है डिवाइन कॉमेडिया क्या रही इनकी प्रसिद्ध रचना रही। इसके अलावा विटा नुवोवा, नई जिंदगी शीर्षक से इन्होंने एक और रचना रची थी, देखना।
विटा नुवोवा, नई ज़िंदगी। अब आपको इस विटा नुवोवा से क्या याद रख लेना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है देखना, इसको आप ज़रूर याद रख लीजिए। तो ये इन्होंने अपनी जो आ, मतलब इसका अर्थ है नई ज़िंदगी देखना, जो विटा नुवोवा है है ना, ये इनका गीत काव्य है, इसको आपने याद रख लेना है। विटा नुवोवा क्या है, गीति काव्य है। जिस तरीके से निराला ने सरोज स्मृति लिखा था अपनी पुत्री के विरह के लिए, ठीक वैसे ही इसने अपनी जो प्रेम कथा है, अपनी जो प्रेमिका थी इनकी देखना सिट्रिस, ये भी आपको याद रख लेना है। आ, ऐसे आप इसको लिखेंगे, सी ट्र में छोटी की मात्रा लगा देंगे, सिट्रिस, ये थी प्रेमिका इनकी, ठीक है, जो आपके दांते रहे हैं। जब इनकी ये प्रेमिका तेईस वर्ष की उम्र में, महज तेईस वर्ष की उम्र में ही इन मतलब मृत्यु हो जाती है इसकी, ठीक है, तो उसके पश्चात इन्होंने क्या लिखा था, उसके लिए इन्होंने क्या किया, मतलब ये रचना लिखी थी, विरह परक रचना। जिस तरीके से निराला ने अपनी अठारह वर्षीय पुत्री जो सरोज रही है उसके लिए जो है सरोज स्मृति लिखी थी उसकी याद में, ठीक वैसे ही दांते ने क्या किया, अपनी प्रेमिका के लिए जो है किस शीर्षक से लिखा, आपका विटा नुवोवा या फिर नई ज़िंदगी शीर्षक से अपना एक मार्मिक कविताओं का संग्रह किया, और इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं नई ज़िंदगी। तो ध्यान रख लेना है। देखिए सिट्रिस, कई बार देखना इनसे आपको प्रश्न ऐसे पूछे जा सक, जा सकता है, जो आपका <clears throat> पाश्चात्य चिंतक रहे ना, इनके जो सगे संबंधी रहे हैं, इनसे रिलेटेड कुछ प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं कि सिट्रिस इनकी माता रही या फिर प्रेमिका थी या फिर उनकी सहयोगी थी, इस तरीके से आपको प्रश्न पूछा जा सकता है और पूछे गए हैं प्रश्न देखना पुराने पेपरों में ऐसे, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। तो सिट्रिस क्या रही इनकी, प्रेमिका रही, और इसकी मृत्यु पर इन्होंने ये बात कही थी, बात नहीं कही थी मतलब ये कविताओं की रचना रची थी इसने, नई ज़िंदगी शीर्षक से कविताओं को संग्रहित किया था। ओके, तो ये आपने ध्यान रख लेना है। अब देखिए इसने महाकाव्य भी लिखे, इसने जो है आपका गीत काव्य भी लिखा है, ठीक है, ये चीज आपको याद रख लेना है। क्या लिखे, गीत काव्य मतलब गीति नाट, नाट्य नहीं हम बोलेंगे, गीति काव्य ही कहेंगे, सिंपल सी बात जो इसमें नई ज़िंदगी थी। और महाकाव्य कौन रहा, ये रहा डिवाइन कॉमेडिया। इसके अलावा इन्होंने जो आपका एक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ भी लिखा, द वेलगरी एलोक्वो, मतलब जो ग्रंथ रहा, ठीक है। एंड इस ग्रंथ की प्रशंसा की थी जो आपका जॉर्ज सेंसबरी रहे, जिन्होंने हिस्ट्री ऑफ क्रिटिसिज्म लिखी थी, ठीक है, ये मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था। तो ये चीज आपने याद रख लेनी है कि इनके जो काव्यशास्त्रीय जो इनके सिद्धांत थे, है ना, तो इसमें इन्होंने क्या किया है देखना, काव्य की बातें जो बताई हैं कि साहित्य में क्या-क्या चीजें होती हैं। इसमें इन्होंने काव्य का जो उद्देश्य है वो निर्धारित किया है, साथ ही साथ उसकी भाषा शैली, छंद, काव्य भेद इत्यादि इत्यादि, इन सब विषयों पर इन्होंने क्या किया है, आ, मतलब प्रकाश डाला है। तो ये चीज आपको याद रख लेनी है कि काव्यशास्त्र के संदर्भ में इनकी जो सबसे महत्वपूर्ण रचना कौन सी रही, द वल्गरी एलोक्वियो, इसको आपने याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट है देखना। ये किसको बोलते हैं देखना कि जो आपका साहित्य है उसमें आप लिख लीजिए, ये बोल रहा है कि साहित्य का जो मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, जो नैतिक मूल्य हैं उनकी प्रतिष्ठा करना, या मतलब आदर्श स्थापित करना होना चाहिए साहित्य का जो लक्ष्य है, ठीक है। ओके, ध्यान रखना है देखिए, क्योंकि ये हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि साहित्य का जो उद्देश्य है वो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से माना था, ठीक है। किसी ने आनंद को माना, अब कोई जो है आदर्श को मानता है। तो यहाँ पर जो दांते थे, इसने क्या बोला, इसने बोला कि जो साहित्य है वो नैतिक मूल्यों और आदर्शों को स्थापित करने वाला होना चाहिए, ठीक है। ये इसका श्रेष्ठ उद्देश्य होता है। ये किसने माना था, ये माना था दांते ने। ओके, इस चीज को आपने याद रख लेना है। और इसने बोला कि ज्ञान हमारे पास होना जरूरी है, लेकिन ज्ञान के साथ अगर हमारे पास बुद्धि है तो ये दोनों ही काव्य को क्या बनाती हैं, ज्यादा आ, मतलब अच्छा बनाती हैं, ठीक है। मतलब कई आपने लोग देखे होंगे ना कि बहुत सारे ज्ञानी लोग होते हैं, लेकिन वही बात है कि साहित्य में अगर हमें उस चीज को प्रदर्शित करना नहीं आता है या उसको लिखना नहीं आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो साहित्य जो वो श्रेष्ठ साहित्य नहीं माना जा सकता। इसलिए ज्ञान और बुद्धि दोनों ही उत्तम काव्य के लिए क्या हैं, सर्वोपरि हैं या सर्वप्रमुख हैं, ठीक है। इस बात को आपने याद रख लेना है। ये भी कौन मानते थे, दांते मानते हैं, ठीक है। ये आपने याद रखना है यहाँ पर इनसे। ओके, यहाँ बात समझ आ गई या कोई चीज छूट गई हो या फिर आपको कुछ चीज मुश्किल लगी हो इनके बारे में? शाबाश।
ठीक है सर।
ओके, चलिए, तो ये था सामान्य सा परिचय देखना इसका। तीनों तरीके से इसने रचनाएं लिखी हैं, गीत काव्य भी लिखा, महाकाव्य भी लिखा और जो है यहाँ पर इन, इन्होंने काव्यशास्त्र ग्रंथ की रचना भी की है। तो याद रख लेना है the vulgari एलोक्वियो में क्या क्या किया इन्होंने, क्योंकि हमारे काम की तो खासकर ज्यादा महत्वपूर्ण ये भी है। ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि हम पढ़ ही रहे हैं साहित्य शास्त्र, तो इसलिए the vulgari एलोक्वियो इसको आपने जरूर याद रखना है। और इसमें आपको याद रख लेना है कि इन्होंने जो अच्छी कविता है, ठीक है, उसके बारे में इन्होंने बात कही है, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है, काव्य की भाषा हो गया या फिर काव्य का उद्देश्य हो गया, इन सब पर इन्होंने इसमें क्या डाला है, प्रकाश डाला है, ठीक है, है ना। तो ये कह रहा है कि भाषा कोई भी हो सकती है, पर उसमें क्या होना चाहिए, उत्कृष्टता होनी चाहिए, ओके, ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। आगे देखते हैं, यहाँ पर जो दांते के बारे में एक जो रचनाकार रहे हैं, अंग्रेजी के कवि रहे हैं पीबी शैली, ठीक है। पीबी शैली क्या कहते हैं इनके बारे में देखिए, ये कहते हैं कि दांते का काव्य उस सेतु, यहाँ पर उस से हो गया है, इसको आपने सिंपली से को काट देना है यहाँ से, उस सेतु के समान है जो काल की धारा पर बना है। मतलब सिंपल सी बात ये कह रहा है कि जो दांते है वो क्या है, आ, उनका जो साहित्य है वो एक ऐसे समय में चला जब हम देखेंगे प्राचीन काल समाप्त हो रहा था, मध्यकाल जो है शुरू हुआ, लेकिन मध्यकाल और प्राचीन काल के बीच में, मध्य नहीं सॉरी, प्राचीन और आधुनिक काल के बीच में जो मध्यकाल था, उन्होंने एक सेतु का काम किया इसमें, जहां पर बाकी सारे रचनाकार जो है वो नीचे बैठ गए, वहां पर दांते जो है एकमात्र ऐसा नाम रहा जिसने एक पुल का कार्य किया और प्राचीन विश्व को आधुनिक विश्व के साथ ये मिलाता है। तो कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, देखना पाश्चात्य काव्यशास्त्र में कौन सा ऐसा चिंतक रहा जो प्राचीन विश्व को आधुनिक विश्व से मिलाने वाला माना जाता है। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ठीक है, याद रख लीजिए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। कौन कहता है? ये कहते हैं पीबी शैली। सामान्य परिचय ये हो जाएगा। दांते को आपने याद रख लेना है कि ये माना जाता है कि वर्जिल के पश्चात जो है इटली का सबसे महान कवि इसे ही माना जाता है। जो वर्जिल हमें पहले पढ़ लिया था उसको याद रखना है आपको। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए मध्यकालीन जो काव्यशास्त्री चिंतकों में कुछ अन्य चीजें हैं, यहाँ पर आपको याद रख लेना है। दांते ने लैटिन भाषा में न लिखकर किसमें लिखा इन्होंने, इटली भाषा की एक जो वहां की मतलब क्षेत्रीय, जैसे हमारी आती है ना, जैसे अवधि, बघेली वगैरह वगैरह, तो वैसी रही इतालवी भाषा के अंतर्गत इलिस्ट्रियस वर्नेकुलर, इसको आपने जरूर याद रख लेना है। इलिस्ट्रियस वर्नेकुलर में अपने महाकाव्य की रचना की है। तो हो सकता है आपको प्रश्न ऐसा भी पूछा जाए कि इनका जो महाकाव्य रहा डिवाइन कमेडिया, इसमें इन्होंने किस भाषा का जो है ये भाषा की रचना की है, मतलब किस भाषा में रचना की है, तो याद रख लेना है इनकी जो इटाल, इट, इटालवी की भाषा रही अपनी क्षेत्रीय, जैसे हिंदी की बोलियां है ना अलग अलग, वैसे ही यहाँ पर इलिस्ट्रियस वर्नेकुलर में इन्होंने इसकी रचना की है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है यह इनका एक मतलब प्रतीकात्मक महाकाव्य रहा है। ठीक है, जो आपका कौन सा डिवाइन कमेडिया प्रतीकात्मक महाकाव्य, जैसे हमारे कामायनी प्रतीकात्मक है, जैसे हमारा पद्मावत जो है वो प्रति, प्रतीकात्मक है, वैसे ही इन्होंने भी प्रतीकात्मक महाकाव्य लिखा। देखिए जो आपका ये डिवाइन कमेडिया है, ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है।
ओके, तो ये हो गया देखना, इसको याद रख लीजिए, इलिस्ट्रियस, इलिस्ट्रियस वर्निकुलर। एंड दूसरी चीज याद रख लेनी है कि किसके लिए इन्होंने इस भाषा का प्रयोग किया, डिवाइन कमेडिया। डिवाइन कमेडिया इनकी महाकाव्यात्मक कृति है और ये कैसा महाकाव्य है, प्रतीक महाकाव्य है, इसको भी आपने ध्यान में रख लेना है। उत्कृष्ट विषयों की भाषा उपयोगी, ठीक है, यहाँ पर लिखा है देखिए उत्कृष्ट विषयों की भाषा क्या होती है, उपयोगी होती है। ये कह रहा है कि युद्ध, प्रेम, शील, उदात्त चरित्र, सौंदर्य की अभिव्यक्ति, इसको इसने माना कि ये क्या है, ये उत्कृष्ट विषय है, है ना, और इनकी भाषा भी उत्कृष्ट होनी चाहिए। मान लीजिए हम युद्ध की बात कर रहे हैं और हमारी भाषा हमारा साथ नहीं दे रही है, तो वो कहीं ना कहीं रचना हमारी क्या हो जाएगी, नीचे ही बैठ जाएगी। मान लीजिए हम अब प्रेमिका से क्या कर रहे हैं, प्यार का इजहार कर रहे हैं, लेकिन हमें वो करना ही नहीं आ रहा है, तो ऐसे में नहीं चलेगा ना। तो अच्छी भाषा और उत्कृष्टता हमें रखनी ही पड़ेगी, तभी जो है हमारा साहित्य वो क्या होगा, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये चीज ये मानते थे। तो ये चीज मैंने आपको पहले ही बता दी कि ज्ञान और बुद्धि में दोनों में क्या होना चाहिए, एक सामंजस्य स्थापन होना चाहिए, तभी जो है हमारी भाषा जो है वो क्या हो सकती है, वो सही से, या हमारा जो रचना है वो सही से हो सकती है। ठीक है, काव्य के कथ्य को इन्होंने तीन शब्दों में समाहित करने का प्रयास किया है, सुरक्षा, प्रेम और जो एक और चीज इसमें मानी है इन्होंने, महिमा। ये कह रहा है कि काव्य जो है वो क्या है, काव्य का जो कथ्य है, कथ्य का मतलब होता है सिंपल सी काव्य की जो स्टोरी है वो इन तीन शब्दों में समाहित करने का इसने विचार किया है। ये चीज भी आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। हो सकता है इससे भी आपको प्रश्न पूछा जाए कि किसने जो है काव्य को तीन शब्दों में समाहित करने का प्रयास किया है। ठीक है, तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेनी है कि जो आपका कौन रहा, दांते रहा है। ठीक है, तो इस बात को आपने यहाँ पर याद रख लेना है। बाकी यहाँ पर काव्य का उद्देश्य लिखा गया है, तो उद्देश्य से आपको सिंपली याद रख लेना है कि इसमें क्या बोल रहा है, ये नैतिक मूल्यों और आदर्शों की प्रतिष्ठा करना रहा है। ठीक है, तो ये था आपका ये जो प्रसिद्ध इटालियन चिंतक दांते। ठीक है, इसको आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। यहाँ पर है अनुवाद जो महत्वहीन माना इसने, ये चीज भी आपको याद रख लेना है कि ये अनुवाद को उतना ज्यादा जो है प्रभावी नहीं मानता है। इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। देखिए, हो सकता है इससे चीज भी आपको पूछा जाए कि किस इटालियन चिंतक ने जो है आपका जो ये क्या रहा, मतलब जो अनुवाद कार्य रहा है उसको इतना ज्यादा महत्व नहीं दिया है। तो याद रख लेना है देखिए आपका कि दांते जो रहे ये अनुवाद को महत्वहीन मानते हैं। ये कह रहे हैं कि श्रेष्ठ काव्य के लिए लोक भाषा और शिष्ट भाषा से भी उत्तम शब्दों का चयन होना चाहिए। मतलब सिंपल सी बात ये क्या कह रहा है, भाषा की विशिष्टता की ही बात यहाँ पर कह रहा है। ठीक है, लोक भाषा और शिष्ट भाषा से भी उत्तम शब्दों का चयन। ठीक है, इस चीज को आपने यहाँ ध्यान रख लेना है। और बाकी कोई खास बात इससे वैसे है नहीं, क्योंकि मध्य युग में हमने पहले ही देखा कि यहाँ पर कोई इतना ज्यादा महत्वपूर्ण राइटर वैसे रहा नहीं जो बहुत ही ज्यादा मतलब जिसने साहित्य शास्त्र के लिए कहा या फिर कुछ और चीजों के लिए कहा, जो भी चीजें यहाँ पर रखी वो दांते अलिगियरी इनके साहित्य में ही हमें देखने को मिलती हैं, तो इनको आपने यहाँ पर याद रख लेना है, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है इनके बारे में, ठीक है। तो ये था पहला और महत्वपूर्ण नाम। इसके अलावा यहाँ पर कुछ अन्य नाम रहे हैं जो छोटे-छोटे नाम हैं, इनको आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। तो यहाँ पर लिखा है देखिए कि पूरे मध्यकाल एक से लेकर के अठारहवीं शती का अंत है ना, यहाँ तक दांते के बाद इटली में महान व्यक्ति क्रोचे से पहले नहीं हुआ। ये जो क्रोचे का नाम है देखना, बेनेदेतो क्रोचे, इन ये लगभग सतारहवीं अठारहवीं शती के आसपास रहे और इनसे अभी आपको प्रश्न पूछा गया था, देखना एक एग्जाम में I think LT TET में पूछा गया था या फिर कमीशन में पूछा गया था कि क्रोचे का संबंध कहाँ से था, ठीक है। तो ऐसा ही प्रश्न पूछा गया था देखिए, तो इटली से थे ये। अब ये जो क्रोचे आया ये आया लगभग लगभग आपका आधुनिक काल के आसपास। अब ये कह रहे हैं कि इनके इनके समय तक जो है कोई भी नाम नहीं हुआ फिर दांते के बाद महत्वपूर्ण। जिन लोगों का कुछ विशेष योगदान रहा उनमें से जो प्रमुख है वो यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले इसमें आता है पेट्रार्क, ये नाम ही आपको याद रख लेना है, पेट्रार्क। दूसरे नंबर पर आता है विडा, तीसरे नंबर पर डेनियलो, ट्रिसेनो, जिराल्डी शिंटो, कैसेल वेत्रो, तार्क वेत्रो, टेसो। देखिए नाम ही बड़े अजीबोगरीब हैं, लेकिन क्या करना है आपको याद तो रखने पड़ेंगे। बस एक बार इनको याद रख लेंगे ना, मतलब इनको आपने चलते उठते बैठते बस बोलते जाना है और आपका एक क्वेश्चन मेरे हिसाब से वैसे ही निकल जाएगा, ठीक है। कुछ नाम ऐसे होते हैं ना जिनको लेने का मन करता है, तो एक बार आप इनको पढ़ लेंगे, जैसे ट्रिसेनो, डेनिलो, जिराल्डी शिंटो, पेट्रार्क, विडा, बस ऐसे बोलते रहिए, आपको ये खुद ब खुद अपने आप याद होते जाएंगे, बशर्ते अगर आप आपको इसको जो है आ, मतलब क्या करेंगे, आ, मतलब कोशिश करेंगे इसको बोलने की, है ना। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है इनके बारे में कि ये प्रश्न आपको लास्ट टाइम पूछा गया था कि इसमें इनका संबंध जो है वो कहाँ से था, इटली से था। ओके, इसको आपने याद रखना है, है ना। ऐसा प्रश्न अगर आए तो उसको गलत नहीं करना है, ठीक है, इसको कभी भी आपको गलत नहीं करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर अब इनके बारे में सिलसिलेवार करके एक एक। यस रेखा, हम्म हम्म शाबाश।
सर ये पांड्यन पांडे वाली बुक में है नहीं? ये चीजें जो आप
नहीं नहीं, ये नहीं मिलेंगे अभी उसमें, ये उसमें नहीं मिलेंगे।
सर मैं थोड़ा आगे।
हाँ, पांड्यन पांडे में मिलेगा अठारहवीं शती के बाद के आसपास के। वैसे तो दिए तो है ना जो आपका ये उसमें प्लेटो अरस्तु तो दिए हैं, लेकिन वो इसलिए दिए हैं क्योंकि उन, उनका जो ज्यादातर कार्य रहा वो साहित्य के ऊपर रहा थोड़ा सा, है ना। आधार तो वो उसको ही मानते हैं आपका अरस्तु या प्लेटो को, ठीक है। लेकिन इसमें आपने जो पुरा, पुराने प्रश्न देखे होंगे उसमें पूछे गए हैं ये प्राचीन जो चिंतक रहे हैं उनके बारे में भी, ठीक है। इसलिए इनको आप थोड़ा सा यहाँ से याद रख लेना। बाकी जैसे ही वहां तक हम पहुंच जाएंगे फिर पांड्यन पांडे से आप खुद भी कर सकते हैं, वो आपका बाद का टॉपिक है। जैसे हम मध्य युग थोड़ा सा समाप्त कर लेंगे, है ना, वो देखना आपने उस वक्त फिर।
ओके, चलिए सबसे पहले नाम आता है यहाँ पर पेट्रार्क। देखिए इन्होंने इनके बारे में सिर्फ नाम ही याद रख लेना है आपको कि ये कहाँ के थे, बाकी जो जो चीजें इनकी इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर दी हुई हैं। पेट्रार्क ने दांते के विचारों को आदर्श माना, परंपरावाद और नैतिक धार्मिक दृष्टिकोण इन्होंने रखा। मतलब जो पहले से चली आ रही चीजें थी वही चीजें रही और धार्मिक दृष्टिकोण रखा। देखिए ये चीजें अगर आपको याद रहती हैं तो ठीक है, नहीं रहती हैं तब भी ठीक है, लेकिन ये नाम आपको जरूर याद रख लेने हैं कि ये कहाँ से रहे हैं, ठीक है। तो इन बातों को आपने जरूर याद रख लेना है कि कौन-कौन से जो है कवि कहाँ-कहाँ से रहे हैं। तो पहला नाम हो गया इसमें आपका पेट्रार्क का। ओके, दूसरा नाम है देखिए विडा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये नाम विडा। विडा ने साहित्य के बारे में न कहते हुए जो आपका महाकाव्य है उसके बारे में ये कहते हैं विडा। विडा के अनुसार काव्य कला का सर्वोच्च रूप क्या है? महाकाव्य। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन देखना, इसको आपने जरूर याद रख लेना है कि किसने काव्य का सर्वोच्च रूप जो है महाकाव्य को माना है, जो आपके इटालियन चिंतक रहे हैं। तो आपको याद रख लेना है ये विडा ने माना है। ये बोलता है कि जो महाकाव्य है वो विषादांत नाटक से भी बढ़कर है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। अ, मतलब अरस्तु क्या बोलते थे? अरस्तु ने बोला कि जो विषादांत नाटक है ना वो क्या है आपका महाकाव्य से बढ़कर नहीं है। ये किसने कहा? ये कहा एरिस्टोटल ने। जबकि विडा इसके विपरीत जाते हैं। विडा ने बोला कि जो आपका ये विषादांत नाटक है ये क्या है? ये काव्य से बढ़कर है, याद रख लेना है। मतलब जो विषादांत हम क्या कहते हैं, दुखांत जो नाटक है, ठीक है, वो क्या है? महाकाव्य से बड़ा है। ओके, जबकि अरस्तु क्या बोलते हैं, वो दुखांत नाटक को जो है वो बड़ा मानता है, ठीक है, ये ध्यान रख लेना है। देखना, अरस्तु ने बोला कि जो दुखांत है या जो त्रासदी है वो महाकाव्य से भी श्रेष्ठ है, लेकिन विडा इसके विपरीत कह रहा है। ये बोल रहा है कि महाकाव्य से बढ़कर आ, क्या रहा आपका विषादांत नाटक। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर डेनियलो। डेनियलो से आपको क्या याद रख लेना है, इसके अनुसार महाकाव्य, देखिए इन सबने महाकाव्यों के बारे में ही कहा, साहित्य शास्त्र से रिलेटेड इनकी इतनी ज्यादा चीजें नहीं आ रही हैं। इनके जो विचार आ रहे हैं ये क्या बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि जो आपका जो महाकाव्य है वो क्या है और उसमें क्या-क्या चीजें रहती है। डेनियलो के अनुसार महाकाव्य में राजाओं और महापुरुषों का अनुकरण होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न देखना। प्रश्न आपको ऐसे ही पूछा जा सकता है कि किसके अनुसार महाकाव्य में राजाओं और महापुरुषों के उच्च चरित्रों का अनुकरण होता है, ऐसे प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो आपको सिंपली याद रख लेना है ये डेनियलो ने माना, ठीक है। डेनियलो कहते हैं कि जो आपका महाकाव्य रहता है इसमें राजाओं और महापुरुषों का उच्च चरित्रों का ही अनुकरण होता है। तो ये बात स्वाभाविक सी है देखना कि मतलब मान लीजिए कोई भी हम महाकाव्य लिख रहे हैं तो उसमें कोई साधारण सा व्यक्ति तो नहीं होगा ना कि जिसके जीवन को हम आ, समाहित कर लेते हैं। आप देखते हैं कोई राजा होगा, या कोई ऐसा विशेष मतलब व्यक्ति होगा जिसके जीवन को लेकर के हम महाकाव्य लिखते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका हम मान लीजिए जैसे उर्मिला वगैरह देते हैं हम महाकाव्य, है ना, रामचरितमानस है महाकाव्य। तो इसने बोला कि राजा और जो महापुरुष हैं उनका ही अनुकरण होता है, लेकिन साधारण व्यक्तियों के ऊपर भी आपने देखा होगा कि महाकाव्यात्मक जो कृतियां हैं वो महाकाव्यात्मक रचनाएं जो हैं वो रहती हैं। तो लेकिन डैनियलो क्या मान रहा है, ये सिर्फ राजा और महापुरुषों को ही मान रहा है कि उसके ऊपर ही महाकाव्य लिखा जा सकता है। ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है डैनियलो से, ठीक है, ध्यान रख लेना है। देखिए डैनियलो का संबंध, मतलब ये 1535 के आसपास का ही रचनाकार रहा है डैनियलो, इसको आपने याद रख लेना है, ठीक है। हो सकता है इससे भी आपको प्रश्न पूछा जाए 1535 के आसपास। ओके, फिर दूसरा नाम आता है देखिए ट्रिसेनो। इनके अनुसार काव्य के दो भेद होते हैं। ये काव्य के बारे में अब लिख रहा है, इसने महाकाव्य के अनुसार न लिखकर क्या बोला, मतलब आ, मतलब ये आपका मुक्तक और जो आपका वर्णनात्मक है, दो तरीके से काव्य के भेद करता है, ठीक है। जो वर्णनात्मक काव्य में मतलब ये महाकाव्य को रखता है एंड थोड़ा सा इसको ये क्या मानता है, भिन्न और श्रेष्ठ मानता है, ठीक है। इसने बोला कि जो आपका वर्णनात्मकता है ना उसमें कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें रहती है। तो सिंपल सी बात है, स्वाभाविक सी बात है कि आप जो है, जैसे हम बोलते हैं ना महाकाव्य में हमारी जो जीवन का हर एक पक्ष, हर एक पहलू जो रहता है, तो यही चीज किसमें है, वर्णनात्मक जो आपका ये काव्य रहा है इसमें हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेनी है, है ना। तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए। ओके, तो यहाँ पर आपको सिंपली ध्यान इतना ही रखना है कि मुक्तक और वर्णनात्मक ये काव्य के दो भेद जो हैं वो किस इटालियन चिंतक ने किए थे। तो ये थे आपके ट्रिसेनो, जिनका समय रहा सोलहवीं शताब्दी का जो आपका अंतिम दौर, मतलब 1560 के बाद के रहे हैं आपके ट्रिसेनो, ठीक है। ये समय अगर आपने इसमें लिखना होगा तो ठीक है, नहीं लिखना होगा तो कोई बात नहीं, आपका काम जो हो जाएगा। अब देखिए पहली और कहां तक हम पहुंच गए, आपके सोलहवीं शताब्दी, बीच में हमें कोई भी रचनाकार नहीं मिला दांते के सिवाय, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो आपका डेनियलो हो गया, वीडा हो गया, इनको आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। दांते भी कब के थे, दांते भी आपके तेरहवीं शताब्दी के आसपास के माने जाते हैं, बारह सौ पैंसठ के आसपास इनका समय रहा, उसको आपने याद रखना है, ठीक है। लेकिन उसके बाद ये नाम आपको याद रख लेना है ट्रिसेनो, जिन्होंने काव्य के दो भेद किए, वर्णनात्मक और जो आपका मुक्तक। वर्णनात्मक में इसने माना कि इसमें क्या रहता है, हमारा जो विषय की विविधता, या यूं कहें कि इसमें जो है आप एक विस्तार देखते हैं किसी भी चीज का। ओके, नेक्स्ट आता है यहाँ पर जिराल्डी शिंटो, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, इस नाम को आपने जरूर याद रख लेना है। इनके अनुसार क्या है साहित्य या काव्य, ये बोल रहा है काव्य जीवन की अनुकृति है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये लाइन हमने जब हम भारतीय काव्यशास्त्र भी पढ़ रहे थे, खासकर जब नाटकों को बात कर रहे थे, नाटक में भी हमने देखा कि नाटक को जीवन का अनुकरण माना है। तो साहित्य को भी जैसे आपके जो हमने एक बात कही थी, देखिए जो आपका कौन सा नाम था वो दशरूपक के रचनाकार कौन है, धनंजय, उसने बोला था ना कि दशरूपक के आधार पर उसने माना था कि साहित्य क्या वो जीवन का अनुकरण है। तो यहाँ पर जिराल्डी शिंटो भी लगभग इसी बात को ही मानते हैं। तो ये कह रहे हैं कि काव्य जीवन की अनुकृति है, महाकाव्य जो है वो प्रख्यात चरित्रों की अनुकृति है। अब देखिए इसने महापुरुष नहीं लिखा यहाँ पर महाकाव्य के लिए, इसने बोला कि जो प्रख्यात चरित्र हैं उनकी अनुकृति है भाई, ठीक है। और प्रख्यात चरित्र जो है वो एक साधारण व्यक्ति भी हो सकता है, वो राजा भी हो सकता है, वो महापुरुष भी हो सकता है। तो इसलिए ये लाइन जो है कहीं ना कहीं आपके जो ऊपर हमने पढ़ा डेनियलो की लाइन, उससे ज्यादा कहीं ना कहीं क्या है ये महत्वपूर्ण है। तो 1555 के आसपास इसका समय रहा देखना, जो आपका जिराल्डी शिंटो रहे हैं, इसको आपने याद रख लेना है। और माना यह जाता है कि काव्य शास्त्र के संदर्भ में इटली के चिंतकों में दांते के बाद अगर किसी महत्वपूर्ण है तो ये कौन रहे, ये आपका, इसको आपने ध्यान रख लेना है कि दांते के बाद जो आपका कौन सा ऐसा रचनाकार रहा जो बहुत ही महत्वपूर्ण जिसके काव्य के संदर्भ में विचार रहे हैं, जिराल्डी शिंटो, ठीक है। तो वैसे तो ये भी मानते हैं कि काव्य जीवन की अनुकृति ही मानी है इन्होंने भी, जिराल्डी शिंटो ने, लेकिन फिर भी आपको याद रख लेना है कि जो आपका महाकाव्य में ये जरूरी चीज क्या मानता है, प्रमुख जो प्रख्यात चरित्र हैं उनकी कृति मतलब अनुकृति मानता है। फिर यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है इसने महाकाव्य के कितने भेद किए हैं, तीन भेद किए हैं, और ये भेद व्यावहारिक भी हैं और सर्वमान्य भी हैं। ये चीज इंपॉर्टेंट है देखना। और यही बातें इसे क्या बनाती हैं इस युग का मतलब एक आ, मतलब प्रमुख चिंतक या यूं कहें कि प्रमुख समीक्षक, या आप मान सकते हैं इसको कि ये दांते के बाद बड़ा एक रचनाकार रहा। तो पहले पहले इसने बोला कि महाकाव्य के कितने भेद हैं, तीन भेद हैं। पहला जो है देखिए यहाँ पर प्रख्यात व्यक्ति के चरित्र की अनुकृति करने वाला महाकाव्य। पहली चीज तो ये बोल रहा है कि एक जो प्रख्यात व्यक्ति है उसके एक चरित्र की अनुकृति करने वाला क्या होता है, वो महाकाव्य होता है। तो ये बिल्कुल सही बात है देखिए कि हमारा जो महाकाव्य होता है इसमें कोई प्रख्यात चरित्र ही होता है। प्रख्यात वो अपने कर्म से भी होता है, और दूसरा ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ जो है राजा और महाराजा ही हो सकता है। मान लीजिए जैसे होरी है फॉर एग्जाम्पल, उसको भी तो महाकाव्यात्मक त्रासदी कहा गया है ना कृषक जीवन की, तो वो क्या है, महाकाव्य है। हालांकि होरी कोई इतना ज्यादा बड़ा नाम नहीं है, लेकिन फिर भी हमने उसको इस तरीके से रखा है कि हम उसको मानते हैं कि वो कहीं ना कहीं क्या एक हीरो है, ठीक है। तो ये पहली चीज ये बोल रहा है कि प्रख्यात चरित्र होता है जिसकी अनुकृति हमारे महाकाव्य में होती है। दूसरी चीज क्या है देखिए, एक महान व्यक्ति के अनेक और विविध चरित्रों की अनुकृति करने वाला होता है महाकाव्य। तो एक महान व्यक्ति के अनेक चरित्र, ठीक है, मतलब सिंपल सी बात है कि उसके हर एक पक्ष को वहां पर हम देखते हैं, ठीक है। ये चीज कौन मानते हैं, जिराल्डी शिंटो मानते हैं कि महाकाव्य क्या होता है कि कोई एक व्यक्ति है, उसकी जो अनेक प्रकार की उसकी चारित्रिक विशेषताएं, तभी तो आपने देखा होगा ना जब हम चरित्र चित्रण करते हैं किसी किसी आप अपने पात्र का, आपने ये एमए या ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा कि होरी का चरित्र चित्रण कीजिए, है ना, झुनिया का चरित्र चित्रण कीजिए, गोबर का चित्र चित्रण कीजिए, ऐसे आपने पढ़े होंगे ये गोदान वगैरह के जो पात्र हैं। तो ये कह रहा है कि एक जो व्यक्ति रहता है उसके भी जो मतलब आगे क्या है, उसके चरित्रों की भी अलग अलग विशेषताएं रहती हैं और महाकाव्य में हमें ये चीजें मिलती हैं। फिर तीसरा आता है अनेक महापुरुषों की अनेक चित्रों चरित्रों की अनुकृति करने वाला महाकाव्य। अब पहले था एक, अब है अनेक, मतलब अलग अलग जो पात्र हैं अब उनका भी क्या होता है इसमें अनुकरण रहता है। ठीक है, तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रख लेना है। इसमें भी आपको याद रख लेना है जो ये कह रहा है कि जो आखिरी और तीसरे प्रकार का महाकाव्य है इसमें क्या है, जो भी आपकी घटनाएं हैं और जो मनोभाव है उनका उतना ज्यादा विस्तृत वर्णन नहीं किया जाता जितना कि हम प्रारंभिक में देखते हैं, पहले वाले में देखते हैं कि जो प्रख्यात व्यक्ति के चरित्र की आ, मतलब जो आपका आ, ये रहती है, मतलब आपका जो भावनाएं हैं या जो घटनाएं हैं, है ना, उतना वर्णन ये कह रहा है कि इसमें नहीं मिलता। ठीक है, तीसरे वाले में। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। तो सबसे जरूरी किसको माना इसने, प्रख्यात व्यक्ति के चरित्र की अनुकृति करने वाला महाकाव्य। तो ये बोल रहा है कि हालांकि इनके भी चरित्र चित्रण हम करते हैं, ठीक है, एक का भी करते हैं, अनेक का भी करते हैं, लेकिन जो सबसे जरूरी होता है ना वो होता है जो हमारा कहानी है, जो हमारी स्टोरी है, उसके जो नायक का चरित्र चित्रण है वो ज्यादा महत्वपूर्ण ये मानता है, और उसी के आधार पर वो क्या बनता है, आपका महाकाव्य बनता है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। ठीक है, तो यही माना जाता है कि इन्होंने ये जो साहित्य का विभाजन किया है, ये क्या रहा, आपका महाकाव्य का विभाजन किया, आपका सर्वमान्य रहा एंड साथ ही साथ ये व्यवहारिक भी माना जाता है। तो सही बात है देखना जो भी हमने अभी तक यहाँ पर देखा इसके बारे में। तो सबसे जरूरी नाम कौन सा हो जाएगा, जिराल्डी शिंटो दांते के बाद। हालांकि डैनियलो भी इंपॉर्टेंट है, और आपका जो इसे डैनियलो के बाद जो हमने एक नाम और पढ़ा वीडा, उसको भी आपने याद रखना है, दोनों ही महत्वपूर्ण है देखना। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए मध्यकालीन काव्य चिंतकों में कैसेल वेत्रो का नाम। इसने महाकाव्य के दो भेद किए हैं कैसेल वेत्रो ने। पहले पहल ये क्या कहता है, एक ये चरित महाकाव्य की बात कहता है, दूसरा ये काल्पनिक महाकाव्य की बात करता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि देखना कि इनके अनुसार जो आपका चरित्र से आप समझते हैं, सिंपल सी बात है, जिसमें किसी के चरित्र चित्रण की बात की गई हो या जिसको हम बायोग्राफिकल भी कहते हैं, ठीक है, जो चरित्रात्मक महाकाव्य रहता है। काल्पनिक मतलब इसको आपने याद रख लेना है रोमांटिक। ठीक है, तो ये चीज याद रखनी है आपको, कैसेल वेत्रो ने दो चीजें मानी। ठीक है।
इसको आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए, कैसेल वेत्रो से, और कोई भी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, सिंपली आपको ये याद रख लेना है कि ये महाकाव्य के क्या करता है, दो भेद करता है, काल्पनिक और चारित्रिक, चारित्रिक भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नाम है ये है टेसो का, ये नाम आपको याद रख लेना है। फिर उसके बाद टेसो, इसका जो पूरा नाम आ, मिलता नहीं है वैसे, क्या था इसका, तार्कवेत्रो टेसो, कुछ ऐसा जैसा नाम है, ये हमने पहले वाली स्लाइड में रखा था, एक तो ये याद नहीं रहते हैं, लेकिन टेसो से आपको याद रख लेना है। इसके जो काव्यशास्त्र या आपका जो साहित्य है इसको लेकर के क्या विचार रहे, देखिए इसके अनुसार आश्चर्यकारी और काल्पनिक घटनाओं का समावेश महाकाव्य में रमणीयता को बढ़ाने वाला होता है। ये कह रहा है कि जो हमारा साहित्य होता है या हमारा जो महाकाव्य होता है उसमें अगर हम कोई अद्भुत, आश्चर्यकारी का मतलब होता है अद्भुत और जो काल्पनिक घटनाएं हैं उनको रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम सूफी प्रेमाख्यानक काव्य की बात करते हैं, देखना, ठीक है, जैसे महाकाव्य हमारा पद्मावत है, ठीक है, उसमें ये क्या कह रहा है कि कुछ आश्चर्यचकित कर देने वाली घटना हमने रख दी, फिर हमने अपनी थोड़ा सा उसमें काल्पनिकता का मिर्च मसाला लगाया, तो ये कह रहा है कि वो क्या है, वो और ज्यादा रमणीय हो जाता है और ज्यादा अच्छा लग जाता है हमें देखने में, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। कौन मानते हैं, ये मानते हैं आपका टेसो। ऐतिहासिकता का समावेश करुणा व भय आवश्यक नहीं। ये कह रहा है कि इसमें क्या होना चाहिए, थोड़ा सा ऐतिहासिकता का समावेश होना चाहिए एंड साथ ही साथ करुणा और भय आवश्यक जो है वो उसके लिए नहीं मानी जाती, ये मानता है आपका <clears throat> जो टेसो रहा है, ठीक है। <clears throat> इसको आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। तो विषादांत नाटक के लिए इसने बोला था, जैसे नाटक के समान जो है महाकाव्य में ये बोल रहा है कि आपसे जो आपका जो करुणा है, आपका जो भय है, उसके भाव भाव जो है वो आवश्यक नहीं है कि आपको वो रखने ही रखने हैं, ठीक है, महाकाव्य में। तो ये चीजें ये मानते थे, इनको आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। तो ज्यादा नहीं है आपका, ना टैसो से है ना कैसेल वेत्रो से है। कैसेल वेत्रो से आपको सिंपली याद रख लेना है कि महाकाव्य के इसने दो भेद किए, ठीक है, ऊपर भी दो भेद हुए थे देखना, एक आपका मुक्तक और एक वर्णनात्मक जो ट्रिसेनो ने किए थे, लेकिन इन्होंने ऐसे न करते हुए इसके जो है क्या रखे, चारित्रिक और काल्पनिक महाकाव्य किए हैं। और टैसो ने ज्यादातर आपको क्या बोला, आश्चर्य और काल्पनिक घटनाओं का समावेश इसमें समाहित करने की बात की है, ठीक है। तो यही चीजें हैं, ये आपको यहाँ पर ध्यान रख लेने हैं। यहाँ पर आपका जो मध्यकाल है वो लगभग लगभग समाप्त हो जाता है। देखना कि आपके जो मध्यकालीन पाश्चात्य पाश्चात्य चिंतक रहे हैं, खासकर जो इटालियन चिंतक रहे हैं, इन सबको आप थोड़ा सा याद रखिए। इसके अलावा आखिरी जो नाम था देखिए, ये था बेनेदेतो क्रोचे। हालांकि बेनेदेतो क्रोचे जो नाम है देखिए, ये वैसे हम आधुनिक काल के अंतर्गत भी इसको रखते हैं क्योंकि ये 19वीं और 20वीं शताब्दी के आसपास का रहा है, लेकिन इसको हम बाद में नहीं रखेंगे, इसको अभी याद रख लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
बेनेदेतो क्रोचे अठारह से लेकर के उन्नीस सौ बावन इटली के नेपल्स नगर से ये रहे हैं, ये आपने याद रखना है इनके बारे में। आत्मवादी या प्रत्ययवादी दर्शक इनको हम कहते हैं, ठीक है, जो आइडियलिस्ट जिसको हम कहते हैं, वो हमने पहले ही पढ़ लिया था, ठीक है। अब यहाँ पर आपको याद रख लेना है, aesthetic is the science of expression and general linguistics, ठीक है, ये इनका एक प्रसिद्ध निबंध लेख रहा है, इसको इन्होंने 1900 में लिखा था, ये भी आपको याद रख लेना है, जिस पर इन्हें गोल्ड मेडल भी मिला है। यहाँ पर लिखा देखिए गोल्ड मिला था इस पर इनको, ठीक है। इंपॉर्टेंट है देखना, एस्थेटिक मतलब सौंदर्य शास्त्र के ऊपर इन्होंने लिखा है, जो आपका बेनेदेतो क्रोचे रहा। क्रोचे ने जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना है किसी चीज को, वो ये क्या मानते थे, अभिव्यंजनावाद को मानते हैं, ये इनका प्रमुख सिद्धांत रहा है। अभिव्यंजनावाद से हम क्या समझते हैं, इसका मतलब होता है सिंपली किसी चीज को अभिव्यक्त करना, वही क्या आपका, वही अभिव्यंजनावाद है, ठीक है। तो याद रखना पहली चीज तो यहाँ पर इनका जो इंपॉर्टेंट ग्रंथ है वो है एस्थेटिक, जो इन्होंने कब लिखा था, 1902 में लिखा था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। देखिए क्रोचे विश्व के प्रख्यात सौंदर्य शास्त्री माने जाते हैं, लेकिन पाश्चात्य काव्यशास्त्र में आपको याद रख लेना है सौंदर्य शास्त्र का जनक जो है वो क्रोचे को नहीं माना जाता। तो इसमें जर्मनी के एक चिंतक हुए देखना, जिनका नाम था बॉमगार्टन, ठीक है, बॉमगार्टन, ये हम बाद में पढ़ेंगे जब जर्मनी के चिंतकों को पढ़ेंगे, वहां पर बॉम गा र ऊपर लग जाएगा ट न, ये ट है देखना, बॉमगार्टन, इनको माना जाता है कि ये क्या रहे, ये रहे सौंदर्य शास्त्र के जनक, ठीक है, पाश्चात्य में। लेकिन क्रोचे को भी माना जाता है कि ये विश्व के प्रख्यात जो है क्या रहे, सौंदर्य शास्त्री माने जाते हैं, ठीक है। फिर आगे जो चीज लिखी है देखिए, कविता और कला को वास्तव में अभिव्यंजना माना है। ये कह रहे हैं कि जो साहित्य है ना, जो कविता और कला है, मतलब मतलब कला हुआ कि लिखने का जो स्टाइल है, शैली है यहाँ पर, ये कह रहा है कि ये क्या है, ये अभिव्यंजना है, अभिव्यक्ति है एक तरीके से। मान लीजिए हम कोई भी चीज अगर लिख रहे हैं तो उससे हम कुछ ना कुछ चीज क्या कर रहे हैं, अभिव्यक्त कर रहे हैं। और इसीलिए इनका जो सिद्धांत आया वो कैसा सिद्धांत आया, अभिव्यंजनावाद का सिद्धांत आया कि हम अपनी कविता के जरिए, हम अपनी कला के जरिए कुछ ना कुछ चीजें अभिव्यक्त करते ही हैं, ठीक है। तो मान लीजिए आपने कोई चिड़िया की तस्वीर बनाई है, साथ में आपने उसमें कोई सीनरी अच्छी सी बनाई है, तो उससे हमें क्या है, एक तरीके एक तरीके से हमें अभिव्यक्ति ये मिलती है कि ये सुंदरता, प्रकृति की सुन, मतलब आपकी एक झलक मिल जाती है, तो हम उसको अभिव्यक्त कर रहा है कहीं ना कहीं वो रचनाकार। इसीलिए इसने इस सिद्धांत को माना और इसका सिद्धांत ही कहलाया अभिव्यंजनावाद। तो कविता और कला वास्तव में क्या है, अभिव्यंजना है। ये किसने माना, ये क्रोचे ने माना था। और ये बहुत बार पूछा गया है, यही वाला प्रश्न देखना कि अभिव्यंजनावाद का सिद्धांत जो है वो किसने दिया था, तो आपको याद रख लेना क्रोचे। क्रोचे का संबंध कहां से था, इटली से था। क्रोचे जो है किस युग के चिंतक हैं, आपको याद रख लेना है आधुनिक युग के। हालांकि अब हम मध्य, अभी हम मध्यकालीन जो है चिंतकों के बारे में पढ़ रहे थे, लेकिन फिर भी आपको याद रख लेना है कि यहाँ पर क्रोचे का नाम इसलिए रख दिया गया है क्योंकि बाद के रचनाकारों में भी इसी का नाम ही आता है और कोई ज्यादा इतना महत्वपूर्ण और नाम इसके अलावा नहीं था, ठीक है। तो ये हो जाएगा।
फिर आगे लिखा है देखिए, सौंदर्य शास्त्र, सौंदर्य परक जो ज्ञान है वो तार्किक ज्ञान से भिन्न माना जाता है। ठीक है, ये कह रहा है कि जो चीजें हम सुंदरता के जरिए या सौंदर्यात्मकता के जरिए समझ सकते हैं वो तर्क के आधार पर जो है वो समझना बड़ा मुश्किल है। कला निर्माण में प्रतिभा मूल में मानी जाती है। तो ये कह रहा है कि जो <clears throat> कला निर्माण मतलब साहित्य का जो सृजन होता है उसके लिए ये किसको जरूरी मानता है, कौन सा हेतु इसने माना, प्रतिभा। और ये चीजें हमने कहां पर पढ़ी हैं देखना, जब हम भारतीय काव्यशास्त्र को पढ़ रहे थे वहां पर हमने इनको पढ़ लिया था कि प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास, तीन चीजें रहती है ना साहित्य सृजन के लिए। लेकिन इसमें इसने कला निर्माण में किसको महत्वपूर्ण माना है, मूल में किसको माना है, ये प्रतिभा। ठीक है, हुनर को मानता है भाई। वो चीज अगर हमारे पास होगी तो डेफिनेटली हम साहित्यिक रचनाएं कर पाएंगे, अगर नहीं होगी तो फिर वो नहीं होगी। ठीक है, तो ये था आपका जो प्रमुख आपके जितने भी मध्ययुगीन और आधुनिक काल के जो आपका इटालियन चिंतक रहे हैं उनके बारे में हमने जाना कि क्या-क्या चीजें हैं इनकी। इन सब बातों को आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे तो आपका काम जो है मेरे अनुसार हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे आपके इटालियन चिंतक। किसी को कोई कंफ्यूजन और बहुत ही मुश्किल अगर लगा हो, ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज्यादा टफ हो गया। हम्म,
Okay sir.
Okay है। बिनता समझ भी आ रहा है कि नहीं? चुप हो गए बिनता आज। अच्छा कह रहे हैं ठीक है, ओके। मजा भी आ रहा है पाश्चात्य काव्य शास्त्र को पढ़ने का कि ऐसे तो नहीं लग रहा कि वो कह रहा है कहीं दूसरी दुनिया में तो नहीं चले गए?
सर अपना साहित्य पढ़ने में ही मजे हैं। दूसरों का नहीं।
अपना साहित्य में पढ़ने में मजे। चलिए, अपना साहित्य आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं ना, इसीलिए उसमें मजा लग रहा है।
और
और एक बार इसको आप देखेंगे तो ठीक हो जाएगा फिर, है ना। इसके नोट्स वगैरह बनाना, और मैंने जैसे आपको टेक्टिक्स बताई है ना कि वैसे ही याद रखना इनको, वैसे अगर आप याद रखेंगे तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा।
जी सर। जी सर।
ठीक है, तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, बाकी आप थोड़ा सा इसको पढ़ते रहिए अपने साथ साथ भी। अगर मतलब छोड़ देंगे बीच में आप इसको देखना तो फिर याद नहीं रहेगा। ऐसे ही बहुत ज्यादा लंबा नहीं है कि इसमें आपको बड़ी बड़ी चीजें याद रखनी है। ठीक है, जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं एटलीस्ट आप इतना भी अगर याद रख लेते हैं तो मैं समझता हूं कि आपका काम जो वो बिल्कुल आसान हो जाएगा पाश्चात्य काव्यशास्त्र का। ठीक है, बाकी बाद के लिए तो आपको बिल्कुल पांड्यन पांडे ही याद रख लेनी है, उसमें ही आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी, तो उससे बाहर तो आपको जाना नहीं है। फिर उसकी एक एक लाइन को पढ़ना, जो भी आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र है ना, आप देखेंगे चाहे वो रूपवाद हो गया, कलावाद हो गया, प्रतीकवाद हो गया, मार्क्सवाद हो गया, है ना, मनोविश्लेषणवाद हो गया, सारा कुछ उसमें दिया हुआ है, बशर्ते उसको आपको बस एक बार थोड़ा सा पढ़ना है, है ना। चलिए, बहुत ज्यादा बोल दिया, आज के लिए फिलहाल इतना ही। बाकी मिलते हैं हम कल सुबह ठीक दस बजे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक सब लोगों को bye bye, have a good day.